आज वीडियो बहुत अच्छी बनेगी आपने देखे फसल हमारी त्यार होगी है अब हम इसको काटेंगे यह आप आपको दिखाते हैं कि मिशीन से कैसे निकलते हैं मिशीन से निकलती है यह फिर और भी आपको दिखाते हैं आगे असलामु आलेकूम प्यारे जबर हम आपको पता तो चाली गया होगा कि हम पंजाब में आ गये हैं आएं तो आगे हमारे भाईयों की फसल पाकी चुकी थी तो हम सब आएंगे इदर फसल काटने के लिए मुझी की यह देखें यह मुझी है तो हमने यह काट दी है काटके उसके बाद हम आपको इसके अंदर से जो जाड़ते हैं अंदर से वो इरिया होती वो निकालते हैं उसके बाद चावल निकलेंगे यह हमारी खुद की मेरे भाईयों की फसल है तो हम काटने के लिए आएं सब यह देखें यह देखे फसल हमारी त्यार होगी है अब हम इसको काटेंगे आपको भी दिखाते हैं कैसे काटते हैं और कैसे मुझी बनती है चावल बनते हैं तो इसके बाद हम काटते हैं तो आप देखना हमने मुंजी काटके रखी हुई थी तो अभी हम मुंजी जाड़ते हैं आपको दिखाते हैं कि वो जाड़ते कैसे हैं इसके उपर मुंजी लगी हुई ये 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 देखें ये मुंजी जिसको बोलते हैं इसके अंदर से चावल निकलेंगे ये आप आपको दिखाते हैं कि मिशीन से कैसे निकलते हैं जाड़ते हैं मिशन एे ये ये मुंजी जाड़ते हैं जाड़ते हैं आपने देखा है ना ये मुझी किस तरह निकलती है ये देखें ये ये हमने आपको दिखाएं कि इधर से ये मुझी निकलती है ये किसम से निकलती है कि हाथों से निकलती है मिशीन से निकलती है ये फिर और भी आपको दिखाते हैं आगे येये देखें ये मुझी परीए इसको हम मुझी कहते हैं और पंजाबी में धाई भी कहते हैं यह वो चीज है जिसके अंदर से चावल निकलते हैं यह देखें वीवर्ज आपने देखा है कि जो चावल निकलते हैं वो कैसे निकलते हैं हमने आपको बताया है कि ये मिशीन से निकलते हैं हाथों से भी निकलते हैं और इसको जाड़ते हैं फिर मुझी निकलती है फिर चावल तियार होते हैं तो ये ऐसे हम तक जो पहुंचते हैं चावल हम पकाते हैं जो राइस ब्रियानी जो मतंजन जो हम चावल पकाते हैं हम तक पहुंच जाते हैं चावल तो ऐसे ही बनते हैं जैसे हम ने आपको दिखाया है मेहनत बहुत होती है मेहनत से हमने बनाई है ये वीडियो तो आपने द झाल झाल